हेलो फ्रेंड्स, आज हम जानेंगे english word Curved की Hindi में मतलब क्या होती है और सेंटेंस में इसका इस्तेमाल कैसे होती है। Curved की Hindi में मतलब है वक्र, घुमावदार। चलिए कुछ एग्जाम्पल के जरिए इस Word की Hindi में मतलब बहुत अच्छी तरह से समझ लेते हैं। Example, tongue arrow shape covered with a curved pipli. इस सेंटेंस का Hindi में मतलब है जीव तौर पर आकार की घुमावदार पिपली से ढकी होती है। चलिए नेक्स्ट एग्जाम्पल जान लेते हैं। She continued faster and followed the corridor as it curved to the left. इस सेंटेंस का Hindi में मतलब है वो तेजी से आगे बढ़ी और गलियारों का अनुसरण किया क्योंकि यो बाईं ओर मुड़ा हुआ था। चलिए नेक्स्ट एग्जाम्पल जान लेते हैं। A curved chain supported the oblique chains and kept them straight. इस सेंटेंस का Hindi में मतलब है एक घुमावदार श्रृंखला ने ओब्लिक जंजीरों को सहारा दिया और उन्हें सीधा रखा। चलिए नेक्स्ट एग्जाम्पल जान लेते हैं। The black checkers are flat and the white ones curved on top. इस सेंटेंस का Hindi में मतलब है काले चेकर सपाट होते हैं और सफेद ऊपर की ओर घुमावदार होते हैं। सो फ्रेंड्स, उम्मीद करती हूँ Curved की Hindi में मतलब क्या होती है और सेंटेंस में इसका इस्तेमाल कैसे होती है वो अच्छी तरह से समझ गए होंगे। इसी तरह से और भी english Word Hindi में एग्जाम्पल के साथ जानने के लिए हमारे इस चैनल के होम पेज में जाकर चेकआउट कर सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा।